हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रियंका और स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज मैं आपके लेकर आई हूं इंस्टेंट आंवला का achaar बनाने की रेसिपी। इसे बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी और चटपटा लगता है। आप इस achaar को बनाकर एक से दो महीने तक फ्रिज में रख सकते हैं और आराम से खा सकते हैं। तो चलिए आज की सुपर टेस्टी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इंस्टेंट आंवला का achaar बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा के जी कच्चा आंवला लिया है। इसे मैंने पानी से अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। अब हम इसे एक बड़े बर्तन में डाल देंगे। आंवला को हमें उबालना है तो इसके लिए हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच हल्दी, जिससे इसमें कलर और टेस्ट दोनों बहुत अच्छा आएगा। तो ये हमने दोनों चीज़ें डाल दी हैं। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी हमें इतना डालना है कि पूरा आंवला अच्छे से पानी में डूब जाए। तो ये देखिए यहाँ पे लगभग डेढ़ गिलास मैंने इसमें पानी डाला है। पानी डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से मैंने चम्मच से इसे मिक्स कर दिया है। आंवला हमारा तैयार है बॉईल करने के लिए। चलिए अब इसे हम बॉईल करते हैं। इसे बॉईल करने के लिए मैंने गैस को ऑन कर लिया है। गैस पे इसे रख देंगे और इसे ढक देंगे। ढककर हम इसे मीडियम फ्लेम पर उबलने देंगे। जब तक हमारा आंवला उबल रहा है तब तक हम क्या करेंगे कि achaar में डालने के लिए थोड़ी सी हरी मिर्ची काट लेंगे। यहाँ पे मैंने लगभग सौ ग्राम हरी मिर्ची ली है। अच्छे से मैंने मिर्ची को पानी से धो लिया और सूखे कपड़े से साफ़ कर लिया है। ज़रा सा भी मिर्ची में पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो achaar ख़राब हो जाएगा। हरी मिर्ची को इस तरह से achaar में डालने से achaar का टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस होता है और खाने में भी हरी मिर्ची बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए सारी मिर्ची को मैंने यहाँ पे ऐसे बीच से काट दिया है। अब हम आंवला को एक बार चेक कर लेंगे। तीन से चार मिनट के बाद मैंने इसका ढक्कन हटाया है और ये देखिए इसमें एक अच्छा उबाल आने लगा है। इसे हम एक बार ऐसे चला देंगे। इसे चलाने के बाद हम इसे ढक देंगे, बट हमें इसे अब पूरा ढककर नहीं पकाना है, ऐसे थोड़ा सा खुला रखेंगे और दस मिनट पका लेंगे। और जब तक हमारा आंवला पक रहा है तब तक हम achaar में डालने के लिए मसाला बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक जार में डाला है तीन बड़ी चम्मच सौंफ, तीन बड़ी चम्मच सरसों, साथ ही डालेंगे दो बड़ी चम्मच ज़ीरा और एक चम्मच methi. अब हम इन सभी चीज़ों को रफली ग्राइंड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसका फाइन पाउडर नहीं बनाना है। तो हमने इसे पीस लिया है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ कि कितना आपको इसे मोटा पीसना है। ये देखिए थोड़ा सा ये दरदरा है, आप देख सकते हैं। इससे ज़्यादा आपको फाइन पाउडर इसका नहीं बनाना है। achaar में थोड़ा सा दरदरा मसाला ही डाला जाता है। तो ये मसाला हमारा तैयार हो चुका है। अब हम आंवला को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने आंवला को टोटल सत्रह से अठारह मिनट पका लिया है और ये देखिए आंवला ऐसे बीच से फटने लगा है। जब आंवला ऐसे बीच से फटने लगे ना तो समझ जाइए कि आंवला अच्छे से पक गया है। इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। ये देखिए आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसे एक बर्तन में छान लेंगे।
ये बहुत गर्म है, इसलिए आप इसे केयरफुली कपड़े से पकड़कर छानें। तो यहाँ पे हमने आंवला को छान लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसे ठंडा होने देंगे। बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब हम इसके स्लाइसेस निकाल लेंगे। तो इस तरह से हम इसे छोड़ देंगे। कुछ ही देर में आंवला हमारा बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब हम ले लेंगे एक बोल और आंवला को हम ऐसे बीच से प्रेस करेंगे। ये देखिए इस तरह से आंवला ऐसे प्रेस करने से ना खुद ही इसके स्लाइसेज अलग हो जाते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितनी आसानी से आंवले के स्लाइसेस निकल जा रहे हैं। ज़रा सा भी आपको मेहनत नहीं लगेगी। इसी तरह से हम सारे आंवले के स्लाइसेज को निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये देखिए सारे आंवले के स्लाइसेज को निकाल लिया है। अब हम चलते हैं आगे के प्रोसेस में। आंवले में अब हम मसाला मिलाएंगे। तो इसके लिए हम ले लेंगे एक बड़ा सा बर्तन और इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। जितना आप तीखा रखना चाहते हैं अचार को उतना ही डालें। और साथ ही हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने ग्राइंड करके रखा है सौंफ, जीरा, methi और सरसों। सभी मसालों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तब हम एक पैन में तेल गरम कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक तड़का पैन को गरम कर लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ सौ ग्राम सरसों तेल। सरसों तेल में अचार बहुत ही अच्छा और टेस्टी बनता है और जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। अगर आप तेल कम खाते हैं तो थोड़ा सा तेल आप कम कर सकते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है, बट इतना गर्म तेल हम मसाले में नहीं डालेंगे, नहीं तो मसाला हमारा जल जाएगा। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ऐसे मसाले में डाल दें। तो ये देखिए जैसे ही आप तेल डालेंगे ना तो मसाले में से बबल्स आना शुरू हो जाएगा। ये देखिए किसी भी मसाले को हमने रोस्ट करके ग्राइंड नहीं किया है, तो ऐसे अगर आप तेल गरम करके मसाले में डाल देंगे ना तो मसाले तेल के साथ बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो जाते हैं और अचार का टेस्ट और कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरह से मसाले को अलग से रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और अचार बनाना काफ़ी आसान हो जाता है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़ी चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। मसाले में हम नमक को अच्छे से मिला देंगे। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिला दिया है। कितना बढ़िया इसका कलर और टेक्सचर आया है, आप देख सकते हैं। मसाला हमारा बिल्कुल अब तैयार हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे आंवले के स्लाइसेज। तो यहाँ पे मैंने सारे आंवले के स्लाइसेज को मसाले में डाल दिया है। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च डालना इसमें ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो, अच्छा लगे तो डालें, नहीं तो स्किप करें। तो बस अब हम इसे अच्छे से मिला देंगे। तो ये हमने हर तरफ से इसे अच्छे से मसाले में कोट कर दिया है। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, कितना कलरफुल लग रहा है, आप देख सकते हैं। तो ये हमारा सुपर टेस्टी और चटपटा आंवला का अचार बनकर तैयार है। आप चाहे तो इसे तुरंत खा सकते हैं या फिर अच्छे रिजल्ट के लिए आप इसे चार से पाँच घंटे तक ऐसे ही छोड़ दें। अच्छे से ये सेट हो जाएगा और फिर उसके बाद इसका फ्लेवर और भी अच्छा लगेगा।
इस achaar को बनाकर आप किसी ऐसे सूखे बोल में रखकर फ्रिज में रख सकते हैं या फिर किसी जार में रख सकते हैं। महीनों भर ख़राब नहीं होता है, आप इसे महीनों भर आराम से यूज कर सकते हैं। बस achaar रखते समय आपको एक बात ध्यान रखना है कि बर्तन में ज़रा सा भी पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो achaar ख़राब हो जाएगा। अगर आप इस achaar को ज़्यादा दिन तक बनाकर स्टोर करना चाहते हैं तो बस आपको आंवला को धूप में सुखा लेना है और तब achaar बनाना है। इससे आपका achaar बहुत दिन तक अच्छा रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो ये इंस्टेंट आंवले के achaar की रेसिपी आप अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करें, खासकर अगर आपको achaar बनाने में दिक्कत लगती है। इस मेथड से आपको ज़रा सा भी परेशानी नहीं होगी और आपका आंवला का achaar बहुत ही अच्छा बनेगा। इस achaar को आप रोटी, पराठा या फिर ऐसे भी एक दो स्लाइसेस खा सकते हैं। बच्चों को भी आप ये achaar दे सकते हैं, काफ़ी हेल्दी है हमारे हेल्थ के लिए। तो चलिए अब आप इसे एक बार ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye and thank you.